नमस्कार आप सभी को आपके ही अपने प्यारे से YouTube channel Vr education के ऊपर में आप सबों का बहुत बहुत स्वागत है और आशा और उम्मीद करता हूं कि आप सब एकदम स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और आप अपने तैयारी में एकदम व्यस्त होंगे। तो जो जो बच्चे संगीत की तैयारी कर रहे हैं और या फिर आप ट्वेल्थ क्लास के म्यूजिक की तैयारी कर रहे हैं या फिर स्टेट के लिए आप तैयारी कर रहे हैं या फिर आप बीपीएससी यानी संगीत विषय के लिए कोई भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको यहाँ इंपॉर्टेंट वाले 10 क्वेश्चन कराएंगे जो कि काफी आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है। तो चलिए 10 टॉप 10 क्वेश्चन को देखें, 500 नंबर से क्वेश्चन देखेंगे और 510 तक। और आज के सीरीज का ये रहा आपके सामने पहला प्रश्न। प्रश्न है, मुहर्रम के समय अली हुसैन की पुण्यतिथि के अवसर पर गाए जाने वाले शोक गीत को क्या कहते हैं? इस्लाम धर्म में अली का नाम सुने होंगे, ठीक है, पैगंबर साहब के दामाद लगते थे, तो उनके शोक पर एक गीत गाए जाते हैं, उससे क्या कहते हैं? साज खानी कहते हैं या फिर सोज खानी जिसे मर्शिया भी कहते हैं या फिर आ, सफरदार कहते हैं या फिर इनमें से कोई नहीं। सही एक उत्तर चूज करिए, इसमें से कौन से उत्तर सही हो जाएंगे। तो देखिए, मुहर्रम के समय अली हुसैन की पुण्यतिथि के अवसर पे यानी जब ताजिया निकलता है तो उस समय जो गाए जाते हैं उसे कहते हैं सोज खानी। तो यदि आप बी उत्तर चूज किए हैं तो एक नंबर एकदम सही हो गया आपका। अगले प्रश्न के ऊपर में देखें, आप लोग आ, सभी बड़े बड़े संगीतज्ञों के उनके उपनाम याद रख लीजिएगा, वहां से प्रश्न आते हैं। और आज के सीरीज में कई उपनाम आपको देखने को मिलेंगे, जैसे सब रंग किनका उपनाम है। यदि आप संगीत में बहुत अलग अलग संगीतज्ञों के बारे में पढ़े होंगे तो उनका उपनाम भी पढ़े होंगे, नहीं भी पढ़े होंगे तो आज जानने को मिलेगा। तो बताएंगे सबरंग किनका उपनाम है, गुलाम नबी का या फिर बड़े गुलाम अली खान का या फिर तानसेन का या फिर भूपत खान का। फटाफट से एक उत्तर चूज कर लीजिए। तो सब रंग की बात कर लेंगे तो पटियाला घराने के एक बहुत बड़ा नाम है भाई, जिनका नाम है बड़े गुलाम अली खान। ये पटियाला घराने से संबंधित है बड़े गुलाम अली खान, और इन्हीं का नाम है सब रंग। कौन नाम है भाई? सब रंग। ध्यान देते चलिएगा प्रश्न को, ठीक है। अगले प्रश्न है आपका विलायत हुसैन खान, ये भी उपनाम से संबंधित प्रश्न आपके सामने रहा। विलायत हुसैन खां की बात कर ले, विलायत हुसैन खां ये किनका उपनाम है? प्राण पिया। विलायत हुसैन खान का उपनाम क्या है? ठीक है, प्राण पिया उपनाम है या फिर नेह पिया है या फिर आपके हर रंग है या फिर आपके सब रंग। फटाफट से आप चूज करिए कौन से उत्तर सही होंगे। तो सिंपल है, आप अगर भुतला जाते हो तो ऐसे याद रखेंगे, जब भी आप भूलते हो तो याद रखेंगे।
याद रखना है कि भाई विलायत हुसैन का, विलायत का मतलब आप समझिए बिला जाना, तो बिला जाना मतलब प्राण ही बिला गया, आदमी का मौत होता है ना, प्राण बिला जाने का मतलब एकदम मौत। तो जैसे विलायत हुसैन आएगा तो समझ जाए कि बिला जाएगा, समझ रहे हो आप कौन, तो प्राण, तो प्राण पिया हो जाएंगे, विलायत हुसैन का उपनाम प्राण पिया, ठीक है। उसी तरह से अगले आप सवाल का उत्तर दीजिए। सवाल है आपके सामने, गुनीदास किस संगीतज्ञ का उपनाम है? भूपत खा का, नेमत खा, जगन्नाथ बुआ पुरोहित या फिर फयाज खा, जाने माने गायक आगरा घराने के, बताइए। तो <clears throat> चार जो है यहाँ पे संगीतज्ञों के नाम है, इसमें से बताने हैं कि गुनीदास किस संगीतज्ञ का उपनाम। तब तक एक छोटी सी जानकारी दे दें कि यदि कोई बच्चे ट्वेल्थ के लिए अगर म्यूजिक की तैयारी कर रहे हैं और स्टेट या बीपीएससी के लिए, सबके लिए अलग अलग सेपरेट जो है वो ऑब्जेक्टिव के इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव का सीरीज तैयार किया गया है, ठीक है। आप अपना कंफर्म करा लेंगे कि ट्वेल्थ के लिए ले रहे हैं, स्टेट के लिए या बीपीएससी के लिए। बीपीएससी के लिए लेंगे तो आपको पांच ऑप्शन वाले भी मिलेंगे, बाकी ट्वेल्थ और स्टेट के लिए आपको चार ऑप्शन वाले हैं वो मिल जाएंगे, ठीक है। एक हजार प्रश्न का सीरीज मिलेगा एकदम सही आंसर के साथ में, तो एक हजार से प्लस मात्र आपको निन्यानवे रुपया। जो बच्चे बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, जो टीआरई फोर पॉइंट जीरो में बैठने वाले हैं, ठीक है, तो उनके लिए आपको बता दें कि आपको ज्यादा नहीं एक सौ निन्यानवे रुपया पे करना है और उसमें पंद्रह सौ से भी ज्यादा क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे। प्लस में क्या होंगे कि इसमें एक के बाद एक जीके जीएस रहता है, एक हजार तक एकदम बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन आपको मिलेंगे और एक हजार के बाद छह सात सौ ऐसे प्रश्न देंगे कि जो संगीत में एकदम हार्ड टाइप का भी हो और इंपॉर्टेंट भी होता है वो। और एक क्वेश्चन म्यूजिक के लगाएंगे तो उसके जस्ट नीचे आपको इंपॉर्टेंट जो हिस्ट्री का गड़ा गड़ा एनसीईआरटी का जो पोर्शन है, हिस्ट्री का, ज्योग्राफी का, एनसीईआरटी, वो सारे प्रश्न मिलेंगे। तो एक मारे मान लेते हैं, अभी आपको लास्ट में कहेंगे तो दिखा भी देंगे या कमेंट करेंगे तो नेक्स्ट वीडियो में दिखा देंगे, या फिर आप व्हाट्सएप पे आप जैसे ही आप मैसेज करेंगे तो व्हाट्सएप पे ही आपको हम दिखा देंगे। तो उनके लिए बस एक सौ निन्यानवे रुपया फी, बाकी एक हजार प्रश्न से आपका काम स्टेट और ट्वेल्थ क्लास का हो जाएगा, उनका फीस बस निन्यानवे रुपया। आपको कैसे मिलेंगे तो मेरा नंबर आप नोट करिए, लिखिए डबल एट टू फाइव और three seven six five five one, ये मेरा कॉल या व्हाट्सएप नंबर है। आप इस पे संपर्क करके ये आप नोट्स ले सकते हैं और बाकी विद्यार्थियों से कुछ आगे निकल सकते हैं, ठीक है। चलिए तो गुणीदास की बात कर लेंगे, किन संगीतज्ञ का उपनाम है भाई, तो ये गुणीदास जो है वो जगन्नाथ बुआ पुरोहित को कहा जाता है, ठीक है। तो ये सी उत्तर एकदम सही है। अगले सवाल है, आचार्य बृहस्पति का उपनाम बताइए। आचार्य बृहस्पति जी का नाम सुने हैं आप लोग, ठीक है, तो बताएंगे कि इनका उपनाम क्या है। अन्न, अनंग रंग है, शोक रंग है, मन रंग है, भाव रंग, ठीक है। तो ऐसे कैसे याद करेंगे, तो बहुत अच्छा बात है, आचार्य है तो आचार्य बृहस्पति, बृहस्पति के साथ आचार्य जरूर आएगा। तो आचार्य का मतलब आचार समझिएगा, आचार खाए हो ना, खट्टा मीठा लगता है। आचार कहाँ होता है भाई? अंगना में, अंगना में आंगन होता है, ठीक है। आंगन में बुआम वगैरह रखाता है शीशे के, उसमें अचार तेल डाल कर करके, ठीक है। तो आप जैसे आचार्य बृहस्पति की बात आएगी तो आचार का मतलब आप अंगना समझिएगा, अंगना यानी अनंग रंग कर करके आपका, ठीक है, छटा जाएगा। क्लियर। चलिए अगले हम देखें फाइव नंबर प्रश्न के ऊपर में बताएंगे हर रंग किस संगीतज्ञ का उपनाम है। आ, हाफिज अली का, या फिर बड़े मोहम्मद खां का, या फिर नायक गोपाल का, या फिर आपका नायक बक्सू का। फटाफट से बताएंगे हर रंग किस संगीतज्ञ का उपनाम है। तो हर रंग की बात कर लेंगे तो ये है आपके बड़े मोहम्मद खां के। आप जानकारी रखते हैं तो कमेंट में बताएंगे कि बड़े मोहम्मद खां जो है वो किस घराने के प्रसिद्ध कलाकार हैं, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न आपके सामने है, कुतुब बख्श का उपनाम क्या है? तानरस खा, प्रेम रंग, सेवक या फिर हर रंग। तो कुतुब बख्श जो है उनका नाम है उपनाम तान रस खा, ठीक है। याद रखेंगे कुत्ता तान के बोलता है, कहीं किसी तरह से याद रखेंगे, कुतुब रहेगा तो समझिए कुत्ता तान के बोलता है एकदम और रस निकाल देता है, तान रस कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए बाकी अगर आप कुछ और भी आसान सोच रखें इसको याद करने के लिए तो आप वही तरीका इस्तेमाल करें, कुछ तो तरीका हो, ठीक है। आप कितना भी संगीत बजाते हैं लेकिन बहुत सारी चीजें ऐसे हैं कि जिसमें आपको रटना पड़ता है, ठीक है। और रटिए लेकिन एग्जाम क्लियर करना है किसी भी तरीका से हो। चलिए अगला प्रश्न है, भूपत खा का उपनाम क्या है? शोक रंग, प्रेम रंग, मन रंग, सब रंग। अगर आपको लगता है कि याद करा दे तो एकदम याद होगा, आज के बाद ये भूलेंगे नहीं, लेकिन एक लाइक मार दीजिए आप लोग, एक लाइक कर दीजिए। और अभी बताते हैं, देखिए भूत आता है मन में, भूत आता है कहाँ भाई? मन में हो जाएगा मन रंग। समझ गए बात ना। जब भी आएगा भूपत खा किसका नाम, भूपत खा का उपनाम क्या है भाई? तो मन रंग, भूत आएगा मन में, ठीक है। चलिए, और भूत आता है गधा से, भूत कैसे आता है? गधा से। तो इसलिए चूंकि भूपाली आप पढ़ेंगे राग तो उसका वादी संवादी पढ़ना होगा, तो ग वादी ध संवादी, ऐसे बहुत सारे ट्रिक्स हैं जिसके माध्यम से कई रागों के उसके जाति है, उसके आपका <clears throat> किस समय गाए जाते हैं, सारी चीजें हैं जो आपको आसानी से तीस पैंतीस राग आपको आराम से याद कराए जा सकते हैं, ठीक है। चलिए पाँच सौ आठ नंबर प्रश्न है आपका, भाव रंग किसका उपनाम है? अलाउद्दीन खां का, बलवंत राय भट्ट का, बड़े मोहम्मद खां का, या फिर आपका अल्लाह बंदे खां का, ठीक है। तो भाव रंग आप सोचेंगे फटाफट से, वर्डिंग ही आपको बता रहा है, भाव व व बलवंत राय, ठीक है, भाव बलवंत राय, ये आपका पांच सौ आठ नंबर प्रश्न का बी उत्तर सही है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की बात करें भाई, प्रेम पिया किस संगीतज्ञ का उपनाम है? ठीक है, बताइए प्रेम पिया किस संगीतज्ञ का उपनाम है? फयाज खां का, भूपत खां का, तानसेन का या फिर नियामत खां का? फटाफट से बताएंगे। भूपत खां तो आप जान ही गए, भूत आवे मन में, ठीक है, तो इनका उपनाम मन रंग है, याद है ना। तानरस खां कुत्ता तान के बोलता है, कुतुब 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 बख्श, ठीक है, यहाँ लिखने का जगह नहीं, समझ जाएंगे। अब इसमें से दो चूज करिए, तो अगर बात करें फयाज खां आगरा घराने के हैं और आगरा में तो ताजमहल प्रतीक है भाई प्रेम का, शाहजहां के द्वारा बनाई गई थी मुमताज बेगम के याद में। आप जानते हो मुमताज बेगम, शाहजहां इतना प्रेम करता था कि मुमताज बेगम से चौदह बच्चे जो है वो किए और चौदह संतान में से सात मर गए और सात ही जीवित रहे, जिसमें औरंगजेब, चार भाई और उसके तीन बहनें। पढ़े ही होंगे आप लोग, ठीक है। चलिए, तो प्रेम पिया किस संगीतज्ञ का उपनाम है? तो ये हो जाएंगे आपके फयाज खां। आगरा घराने के रत्नों में एक फयाज खां भी है, ठीक है, काफी अच्छे गायक है। अगले प्रश्न, दर्पण किसका उपनाम है? बहरे बुआ का, तानसेन का, विलायत खान का, पंडित भात खंडे का। फटाफट से बताएंगे कि बहरे बुआ किनका जो है वो उपनाम है, ठीक है। चलिए, बहरे बु, आ, क्या बोल रहे हैं हम यहाँ है, दर्पण किसका नाम है? अब दर्पण किसका नाम है तो याद रखेंगे, बहरा आदमी दर्पण देखता है, दर्पण मतलब आईना, दर्पण मतलब आईना, तो ये हो जाएंगे आपके बहरे बुआ और दर्पण। कुछ चीजें माइंड में सेट रहते हैं, कुछ और इधर उधर चीजें चल रहा था और हम यहाँ बके जा रहे थे, यहाँ नहीं देख पा रहे थे, होती है मिस्टेक, ठीक है। चलिए, तो इस तरह से दस क्वेश्चन कराए और बताएंगे आप दस में कितने आपके सही है, कमेंट करके बताने हैं। सेशन अच्छा लगता है तो लाइक करिएगा, तो ज्यादा से ज्यादा आपके लिए वीडियो लाएंगे, ठीक है। बाकी हम मिलते हैं आपसे अगले दिन अगले वीडियो सीरीज में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद, अल्लाह हाफिज, आपका दिन शुभ हो, राधे राधे।